यूपीयसी के परिक्षा देश की सबसे मुश्किल परिक्षाओं में से एक मानी जाती है परिक्षा में सफल होने के लिए एस्परिंट्स सालों साल मेहनत करते रह जाते हैं इसके बावजूद मातर कुछ लोग ही परिक्षा में सफल हो पाते हैं कड़ी मेहनत करने के बाद भी कई बार असफल होने की वज़ा से लोगों का मनुबल तूट जाता है लेकिन आयारेस नमिता शर्मा की कहानी इससे बिलकुल अलग है UPSC की पाँच परिक्षाओं में असफल होने के बावजूद नमिता ने आकरी प्रयास तक हार नहीं मानी और आखिरकार अपने छटवे प्रयास में खून पसीना बहा कर सफलता हासिल की आये जानते हैं आयारेस नमिता शर्मा की सफलता की कहानी नमस्कार स्वागे थे आपका प्रभात एक्जाम के हमारे यूट्यूब चैनल पर यह आपको मिलेंगी सभी कॉमपटिटिव एक्जाम से जोड़ी महत्वपून जानकार या साथ ही डेली करेंट अफेर से रिलेटेड वीडियोस पी अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले तो चलिए शुरुबात करते हैं हम आज के वीडियो की दिल्ली की रहने वाली नमिता ने Electronics and Communication में Engineering की पढ़ाई पूरी की Engineering में Graduation पूरा करने के बाद नमिता शर्मा ने UPSC परिक्षा में शामिल होने का फैसला किया IRS नमिता शर्मा UPSC परिक्षा में पांच प्रियासों में असफल हो गई थी इसमें से चार बार वो Prelims परिक्षा भी क्लियर नहीं कर पाई थी तम उन्हें समझ में आया कि वो पढ़ाई तो बहुत कर रही है लेकिन वो इसके बावजूद भी असफल रहे गई इतनी असफलताओं के बाद भी नमिता ने हार नहीं मानी बलकि दोगुनी मेहनत करने का फैसला लिया और परिक्षा कॉलिफाई किया नमिता अपने पाँचवे प्रियास में भी असफल रही उन्होंने मेंस सो कॉलिफाई कर लिया लेकिन इस बार इंटर्व्यू में पीछे रह गई फाइनल लिस्ट में उनका नाम ना देखकर उन्हें बहुत निराशा हुई लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने हार नहीं मानी नमिता शर्मा का आखरी अटेंट था तब उन्होंने अपनी तयारी का तरीका बदल लिया और मेहनत में जुट गई साल दोहजार उठारा में उन्होंने अपना छटवा अटेंट दिया जिसमें उन्होंने 145 वी रैंक हासल की नमिता शर्मा ने UPSC परिक्षा अपनी स्ट्रेटिजी शोशल मीडिया पर शेयर की है जिससे अन्य उमिदवारों को भी काफी फाइदा मिल सके उनका मानना है कि इस परिक्षा में सफल होने के लिए टाइम मैनेज्मेंट समझना और सही स्ट्रेटिजी बनाना बेहत ज़रूरी है आयरस नमिता शर्मा आजकल के एस्परेंट्स के लिए इन्सपरेशन से कम नहीं है नमीता की यह कहानी हमें बताती है कि हार मानना सबसे बेकार फैसला होता है बैनत से सब कुछ संभव है दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेर करें और अगर आपके पास हमाले कोई भी सवाल है तो उसे कमेंट भी लिखे हमें ज़रूर बताएं अपनी तैयारियों को और अच्छा करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिये गए हमारी टेलिग्राम लिंक की मदद से हमसे जुड़ सकते हैं जल्द आप से फिर मुलाकात होगी एक नए टॉपिक पे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार